तो मैं लोग Darwin FP में अपना नए ड्रोन लाँच किया है, 4D, 4 इंच के नाम से, all around the world, लेकिन मुझे लगता निया, उनको कोई भी प्लान है उसे इंडिया में sell करने का, अब मैं future का कुछ कह नहीं सकता, लेकिन आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप इंडिय हमें जो भी available parts है, उनने यूज़ करके एक similar drone मना सकते हो, यार मैं एक चीज़ पहले ही clear कर देता हूँ, ये कोई build वीडियो नहीं है, इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ ये बताऊंगा, कौन से आप best parts यूज़ कर सकते हैं इस drone को बनाने के लिए, भाई मेरे पास इतना budget नहीं है, कि मैं हर महीने एक नए FP drone की build video डालो तुम लोगों के लिए, बात तो सही है, तो वहले हम सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं मारे frame से, जो frame मैं आपको recommend करूँगा, आप use करो, वो है HGLRC की तरफ से sector 4 frame, अब मुझे पता है, जो Darwin FPV का जो frame है, वो foldable arms के function के साथ आत अब मुझे पता है, तुम लोग के कान खड़े हो गए होंगे, लेकिन भाई इससे better frame आपको नहीं मिलेगा, reliable है और lightweight है, तो हम इसी frame को use करेंगे, तो भाई दूसरा number आता है मैरी motors का, motors मैं आपको recommend करूँगा, use करना 1404 size की motors, 3800 kv से लेके 4000 kv की बीच में best option रहेगा, जो म कुछ उपर नहीं है वाई, अगर आपको एक budget में option चाहिए, तो मैं recommend करूँगा, use करना, dietone की तरफ से toka motors, वो 4000 kv कुछ की होंगी, और आपको 1000 rupees पर piece की पड़ेंगी, description मैं मैं उसका link डाल दूँगा, तो भाई तीसरा number आता है, हमारा flight controller का, काफी देर तक website से सर्च मारने के बाद जो मुझे best option लगा, वो था जेपरसी की तरफ से tacker G4, अगर हम इसके features की बात करो, तो यह एक all-in-one flight controller है, यानि हमारा flight controller और ESCs है, वो एक ही board में built in है, और इसमें आपको 35 amps के ESCs मिलते है, यानि कितनी दिएर तक अपने drone को अड़ाओ, कोई दिक्कत नहीं होने वा है, फर एक्जामपल यह, यानि ESCs का हमारा 4-in-one stack और हमारा flight controller अलग से 20 by 20 का stack है यह, लेकिन यार यह आई थिंक आपको थोड़ा महंगा पड़ेगा, speedy भी के अगर में बात करू, उनका जो mini stack आता है, वो 6,000 रुपे का पड़ेगा, तो मैं आपको जेपरसी का यह all-in-one flight controller ही recommend करूँगा, तो मैं लग चौथा नंबर जो आता है, वो हमारा camera और VTX, क्यूंकि हम एक long range FPV drone मना रहे हैं, तो इन दोनों चीज़ों पर भाई, थोड़ा तो खर्चा करना पड़ेगा न, अगर मैं camera की बात करूँ, तो मैं आपको recommend करूँगा, Foxir की तरफ से Predator 5, अब अगर मैं VTX ही बात करूँ, तो VTX मैं आपको recommend करूँगा, आप use करो, HGLRC की तरफ से Zeus, ये 800 milliwatt का VTX है, तो आपको काफी अच्छी range मिल जाएगी, 2-3 km की, तो stock antenna के साथ, तो भाई, पांसवे नंबर आता है, batteries, यार, batteries के लिए हमारे बस दो options है, सबसे पहला तो अगर आपको performance और flight time दोनों चीए, तो मैं आपको recommend करूँगा, कि आप एक 3 cell की LiPo battery यूज़ करो, 1000 mH से लेके 1200 mH की, जो कि आपको आराम से 15 से 20 मिल तका flight time दे देगी, और काफी अच्छी performance भी देगी, लेकिन अगर आपको सिर्फ flight time चीए, तो मैं आपको recommend करूँगा, कि आप 3 cell की Lithium man battery यूज़ करो, जिसे बनाने के लिए आपको Molly cell के P28A cells यूज़ करने पड़ेंगे, या 200 mH के Lithium man cells है, जो कि आपको आराम से आदे घंटे से भी उपर का flight time दे देंगे, अगर आपको सिर्फ flight time चीए, तो आप ये वाली battery यूज़ कर सकते हो, लेकिन अगर आपको performance और flight time दोनों चीए, तो आप Leepo battery यूज़ कर सकते हो, तो लास्ट नंबर पर हमारे तीन पार्ट सरे जाते हैं, बस हमारे जो receiver है, antenna है और propellers, या receiver के लिए तो मैं आपको आग बंद करके recommend करूँगा, कि आप एक ELRS का receiver लेलो, आपको बहुत भी अच्छी range मिल जाएगी, ल लेकिन अगर आपको और अच्छी range और better video quality चीए, तो आप use कर सकते हो, जो HGLRC के तरब से hammer antennas आते हैं, mini size के, वो आपके लिए better रहेंगे, और अगर आप मैं propellers की बात करूँगा, आप use कर सकते हो, 4019 के gym fan के propellers, ये fold हो जाते हैं, floppy-proppy के नाम से आते हैं, नाम थोड़ा जीए पर जानता हूँ, लेकिन इनकी वज़े से आप अपने drone को कहीं पर भी आसानी से carry कर सकते हो, तो वाई लोग यहीते हैं वो सारे parts जिने use करके आप Darwin FPV जैसा अच्छा एक drone मना सकते हो, जिसमें आपको इतने सारे features मिलते हैं, 200 gram के आप limit में रह सकते हो, कहीं पर भी आ मुझसे email करके मुझसे पूछा था, कि प्लीज यान मेरे को बताओ सारे parts जो मैं use कर सकता हूँ, ऐसे drone को बनाने के लिए, तो उनी के लिए मैंने वीडियो बनाई थी, अगर आप लोगों के दिमाख में भी कोई भी question हो, आप भी कोई build plans जानना चाहते हो, तो आप मुझे email कर सकते हो, या फिर comment section में भी लिख सकते हो, and thank you very much for watching this video.